Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है हम लोग एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं जो कि SGPGI के BSc nursing course के एडमिशन से रिलेटेड होने वाला है 2023 में। तो इन केस अगर आप प्लान कर रहे हो या सोच रहे हो कि 2023 में जो है आपको SGPGI से BSc nursing का कोर्स परस्यू करना है या उसमें एडमिशन लेना है, तो उसके बारे में जो हम लोग इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन कैंडिडेट्स जो है एलिजिबल हैं, ठीक है, क्या मैक्सिमम एज क्राइटेरिया रहता है, क्या सिलेबस रहता है, कब इसका एग्जाम होगा, कब एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज होंगे, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ सीट्स कितनी है। तो इन सभी पर हम लोग जो है एक क्लियर कट डिस्कशन करने वाले हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप जो है वीडियो को प्लीज पूरा एंड तक देखें, तब ताकि जो है सभी पॉइंट्स आपको क्लियरली समझ आ पाए, ठीक है। तो वैसे तो उत्तर प्रदेश में लास्ट ईयर से एक कॉमन एंट्रेंस एग्जाम होता है सभी गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेजेस में एडमिशन के लिए, ठीक है, लेकिन SGPGI एक ऐसा कॉलेज है जो उस कॉमन एंट्रेंस से अपना एडमिशन जो है वो नहीं करवाता, ठीक है। SGPGI ने लास्ट ईयर 2022 में जो है अपना एंट्रेंस एग्जाम जो है खुद से करवाया था, मतलब अलग से करवाया था, और उसी के जो मेरिट लिस्ट थी उसके बेसिस पे सभी कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ था, ठीक है। तो इनकेस SGPGI को छोड़ के जितने भी गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेजेस हैं उत्तर प्रदेश में, तो आप उसमें जो है अगर एडमिशन लेना चाहते हो तो फिर आपको जो है KGMU का एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा। उस पर मैं ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड कर चुका हूं कि KGMU में जो एग्जाम होगा वो कब होगा, एप्लीकेशन फॉर्म कब रिलीज होंगे, कौन कौन एलिजिबल है, तो उस पर आपको कंप्लीट डिटेल्स अगर चाहिए तो कमेंट सेक्शन में मैंने उस वीडियो का लिंक पिन करा है, तो वहां से जाके आप उस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हो। बाकी फ्यूचर में भी मैं आपको ऐसे ही जो भी कॉलेजेस होते हैं जहां पर आप एडमिशन ले सकते हो, मतलब बायो वाले जो कैंडिडेट्स हैं अलग अलग कोर्स में किस किस कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं, कहां का एडमिशन ले सकते हैं, उस पर मैं कंटिन्यूसली वीडियोस अपलोड करता, कर, करता रहता हूं। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो, पहली बार अगर आप इस चैनल को विजिट कर रहे हो, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप जो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। फ्यूचर में जो है आपको चैनल काफी ज्यादा बेनिफिशियल मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हम लोग इन्फॉर्मेशन ब्रोचर मैंने ये ओपन कर रखा है, आप स्क्रीन पर देख सकते हो, ये 2022 का इन्फॉर्मेशन ब्रोचर है। तो इसी के अकॉर्डिंग जो है हम लोग सभी इन्फॉर्मेशन को डिस्कस करने वाले हैं। 2023 में जब इसका इन्फॉर्मेशन ब्रोचर आएगा तो उसमें अगर कुछ भी डिटेल्स अलग होती हैं तो उसको भी बाद में हम डिस्कस कर लेंगे, लेकिन ये है कि आपको जो एक आइडिया मिल जाएगा कि किस तरीके से यहाँ पर आपका पूरा कंप्लीट प्रोसेस होने वाला है, ठीक है। तो अगस्त 2022 में इनका मतलब सेशन स्टार्ट होना था, लेकिन थोड़ा डिले हो गया था, ठीक है। तो अगस्त 2022 के अकॉर्डिंग यहाँ पर लिखा है। तो यहाँ पर जो है ये आपका 4 साल का BSc nursing का जो है कोर्स होता है, और इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म की फीस रहती है वो one thousand rupees plus bank charges रहते हैं, ठीक है। तो मतलब ये कि 40-50 रुपीज जो आपके बैंक चार्जेस रहेंगे, 1000 रुपए का आपका फॉर्म है जो आपको फिल करना होता है यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम देने के लिए, ठीक है। ऑनलाइन आपका जो है एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर सबमिट होना होगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर कॉलेज ऑफ नर्सिंग के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दी है, इसको छोड़ते हैं। बाकी यहाँ पर टोटल सीट्स की बात कर लेते हैं। तो टोटल जो सीट्स रहती हैं वो यहाँ पर 40 रहती हैं। इस साल अगर सीट्स में कुछ इंक्रीमेंट होता है तो वो आपको न्यू वाले इन्फॉर्मेशन ब्रोचर में पता लग जाएगा, लेकिन काफी टाइम से जो सीट का नंबर है वो 40 ही है, ठीक है। तो यहाँ पर 40 सीट्स रहती हैं, लेकिन एक बात यह भी है कि SGPGI का नाम काफी ज्यादा है। मतलब अगर आप बात करते हो केजीएमयू लखनऊ की तो उसके कंपैरेटिव ही इसकी वैल्यू भी है, ठीक है। मतलब एसजीपीजीआई की भी उतनी ही वैल्यू है जितनी केजीएमयू लखनऊ की है। तो ये भी एक काफी रिनाउंड इंस्टीट्यूट है। अगर आपको सपोज यहाँ पर कोर्स में एडमिशन मिल जाता है तो आप काफी लकी हो, ठीक है। तो यहाँ पर 40 सीट्स हैं, जिसमें से अनरिजर्व कैटेगरी की 17 सीट रहती हैं, ओबीसी की 10 सीटें रहती हैं, ईडब्ल्यूएस की 4 सीटें रहती हैं और एससी कैटेगरी की 9 सीटें रहती हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर आपकी सीट मैट्रिक्स है। अब काफी सारे स्टूडेंट्स ये सोचते हैं कि यहाँ पर इतनी कम सीटें हैं तो हमें अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो मैं सभी को ये सजेस्ट करता हूँ कि इन केस आप आ, मतलब आप अगर फाइनेंशियली स्टेबल हो और आपके पास अपॉर्चुनिटीज की कमी है तो जो भी आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है उसको प्लीज मत छोड़ा करो, ठीक है। क्योंकि जितनी ज्यादा अपॉर्चुनिटीज में आप पार्टिसिपेट करोगे उतने ज्यादा चांसेस आपके बढ़ेंगे सिलेक्शन के। अब काफी सारे स्टूडेंट्स होते हैं वो सिर्फ क्या करते हैं, ट्वेल्थ उन्होंने अपना बायो से कंप्लीट करा और सिर्फ एक एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते हैं जिसकी पूरी दुनिया में चर्चा होती है, मतलब पूरे इंडिया में, जो कि है नीट का एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है। अब नीट में जो है कॉम्पिटिशन ऑलरेडी इतना टफ है, ठीक है, उसके लिए आपको बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। अगर आप कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन यह है कि साथ साथ आपको और भी चीजों पे ध्यान देना चाहिए कि और कौन कौन सी जो है अपॉर्चुनिटीज हमारे लिए बनी हुई हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये चीज आपको समझ आ गई होगी, ठीक है। ईडब्ल्यूएस के लिए 4 सीटें हैं, ओबीसी के लिए 10, अनरिजर्व के लिए 17, एससी कैटेगरी के लिए 9 सीटें हैं और एसटी कैटेगरी के लिए यहाँ पर कोई भी रिजर्व सीट नहीं है, ठीक है। तो इनकेस अगर आप एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको जो है जो सीट दी जाएगी वो जनरल कैटेगरी की सीट दी जाएगी, लेकिन आप अगर उस मेरिट में आओगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एज की बात करें तो मिनिमम एज जो है वो आपकी 17 साल यहाँ पर होनी चाहिए, 31 दिसंबर of the year in which the admission is sought. तो यानी कि 2023 में अगर हम बात करें तो 31 दिसंबर 2023 तक जो है आपकी मिनिमम एज 17 इयर्स होनी चाहिए, तभी आप जो है आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। और ये सिर्फ इसी इंस्टीट्यूट के लिए नहीं, इंस्टीट्यूट के लिए नहीं है, बल्कि जो है सभी इंस्टीट्यूट्स के लिए जिसमें आपका बीएससी नर्सिंग का कोर्स रहता है या कोई भी मेडिकल कोर्स रहता है, तो उसमें आपको minimum 17 years of age complete होना चाहिए उस साल में जिस साल में आप एडमिशन ले रहे हो उसके थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को, ठीक है। मैक्सिमम एज यहाँ पर 35 इयर्स दी गई है। अब क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो ट्वेल्थ में आपका जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश होना चाहिए। और फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में जो है आपके पास मिनिमम 45% मार्क्स होने चाहिए, तभी आप इस एप्लीकेशन फॉर्म के लिए, इस एंट्रेंस एग्जाम के लिए एलिजिबल रहोगे। Candidates are also eligible from state open school recognised by state government and national institute of open school, ठीक है। तो यहाँ पर जो है Uh, मतलब आपका जो रिजर्व क्या बोलते हैं, मतलब आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो उन, दूसरे केस में भी, इन केस अगर आपने जो है स्टेट मतलब ओपन से किया, अपनी ओपन स्कूलिंग करी है, एनआईओ से करा है या किसी भी स्टेट ओपन स्कूल स्कूलिंग से किया है, तब भी आप इसके लिए एलिजिबल रहोगे, ठीक है। और English is a compulsory subject in ten plus two for being eligible for admission to BSc nursing. तो इंग्लिश आपके पास यहाँ क्लास ट्वेल्थ में होना कंपलसरी है, अगर आपके पास नहीं है तो आप फिर इस कोर्स के लिए एलिजिबल नहीं रहोगे।
ठीक है। और ऊपर एक चीज रिजर्वेशन के बारे में लिखी है कि reservation will be applicable as per UP government rules, reservation will be admissible, admissible only to candidates having domiciled in Uttar Pradesh, candidates domiciled elsewhere will be treated as general category candidates, ठीक है। तो यहाँ पर आपका एक सवाल इस चीज से रिलेटेड हो सकता है कि क्या अदर स्टेट के कैंडिडेट्स यहाँ पर एलिजिबल हैं। तो यहाँ पर देखो ऊपर साफ साफ लिखा है रिजर्वेशन का जो बेनिफिट है वो सिर्फ यूपी के कैंडिडेट्स को मिलेगा, मतलब यूपी का डोमिसाइल यानी कि स्थायी निवास प्रमाण पत्र जिसके पास होगा वही आप, वही जो कैंडिडेट है रिजर्वेशन का बेनिफिट ले सकता है अगर वो ओबीसी, एससी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करता है, ठीक है। बाकी जनरल कैटेगरी को तो कोई रिजर्वेशन होता नहीं है। बाकी उसके आगे लिखा है कि candidates domiciled elsewhere will be treated as general category candidates, ठीक है। तो यानी कि अगर आप सपोज अदर स्टेट से बिलोंग कर रहे हो, ठीक है, तो आप जो है फिर आपको जनरल कैटेगरी से ही फाइट करना पड़ेगा। मतलब जो 17 सीटें हैं यानी कि आपकी टॉप 17 रैंक आनी चाहिए तब आपको यहाँ पर एडमिशन मिलेगा। यानी कि आपको एडमिशन मिल जाएगा अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हो, लेकिन आपको आ, सिर्फ जनरल कैटेगरी की सीट्स ही दी जाएंगी। मतलब 17 जो सीटें हैं उसी में आपको फाइट करना है, बाकी जो रिजर्व सीट्स हैं वो रिजर्वेशन वाले वही कैंडिडेट्स, कैंडिडेट्स अप्लाई कर पाएंगे जो यूपी से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। और ये लिखा है कि नंबर ऑफ सीट्स में भी इंक्रीज और डिक्रीज, तो ये हो सकता है बाद में फ्यूचर में पता लग जाएगा, ठीक है। और उसके बाद जो है क्वालिफिकेशन के बारे में हम, हम लोगों ने देख लिया, ठीक है। और यहाँ पर लिखा है कि married candidates are also eligible for admission, ठीक है। तो ये चीज काफी जगह पर नहीं होती है और बहुत सारे कुछ कैंडिडेट्स ऐसे भी होते हैं कि मैरिड होते हैं तो वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद फॉरेन नेशनल्स ये सब छोड़ देते हैं, ठीक है। रिजर्वेशन पॉलिसी है और यहाँ पर वही लिखा है कि कितना रिजर्वेशन किसको मिलेगा, ठीक है। ऊपर सीट से ही पता लग गया वो तो। अब एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर लिखा है कि आपको अप्लाई कैसे करना है, तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है S G P G I dot A C dot in, इस वेबसाइट पे जाके आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होता है। तो अभी तो देखो इसका एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज नहीं हुआ है, जब इसका एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज होगा तब जो है मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है, जैसे ही इसका ऑफिशियल नोटिस आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद लिखा है ये स्क्रूटनी वगैरह के लिए, यानी कि जिसने एग्जाम दे दिया अगर उसको लगता है कि मेरे मार्क्स कम है किसी वजह से, मैंने जितना करा था, तो वो अपनी कॉपी दोबारा से चेक करवा सकता है, मतलब जो भी उसकी आंसर शीट है, ठीक है ना। और उसके बाद है entrance exam procedure for selection, तो आपकी जो मेरिट बनाई जाती है और इसमें क्या होता है, मतलब कुछ कैंडिडेट्स को वेटिंग लिस्ट में भी रखा जाता है, ठीक है। सपोज अगर ऊपर वाले जो कैंडिडेट्स हैं उन्हें, उनने अगर, उन्होंने अगर अपनी सीट नहीं ली तो जो वेटिंग लिस्ट वाले कैंडिडेट्स होते हैं उनको भी चांस मिल जाता है अगली काउंसलिंग में। अब बात यहाँ पर करते हैं Exam Pattern और सिलेबस की, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपका 100 मार्क्स का पेपर रहने वाला है, ठीक है। और इसमें आपसे 5 सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, ठीक है। 5 सब्जेक्ट्स आपसे पूछे जाएंगे जिसमें आपका nursing aptitude, physics, chemistry, biology and English, ठीक है। तो सिलेबस बिल्कुल वैसे ही है जैसे केजीएमयू का कॉमन एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस है, तो सेम सिलेबस वही है, ठीक है ना। तो यहाँ पर 20-20 क्वेश्चंस हर सेक्शन से रहने वाले हैं और उसके बाद जो है आ, आ, मतलब 100 मार्क्स का पूरा आपका पेपर रहेगा, ठीक है। और उसके बाद जो है Uh, मैं एक चीज़ यहाँ पर बता दूं कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी ये आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों ही क्लासेस के पढ़नी होती हैं। इंग्लिश आपका जनरल इंग्लिश आता है, जैसे कि फिलिंग द ब्लैंक्स हो गए, ठीक है, और प्रिपोजिशंस हो गए, और टेंसेस से थोड़े क्वेश्चंस पूछ लिए जाएंगे या फिर पैसेज दे दिया जाएगा उससे क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे, क्लोज टेस्ट आता है, तो इस तरीके के मतलब नॉर्मल क्वेश्चंस आते हैं, इतना ज्यादा हाई लेवल नहीं होता। बाकी बात करें कि नर्सिंग एप्टीट्यूड कैसे पढ़ें, तो नर्सिंग एप्टीट्यूड पे ऑलरेडी मैं एक प्लेलिस्ट बना चुका हूं, वो आप सभी के लिए फ्री में अवेलेबल है। तो वो मैंने सेवन लेक्चर्स उसके एक, मतलब प्लेलिस्ट में कंपाइल किए हुए हैं, तो उस प्लेलिस्ट का जो लिंक है मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, अगर आप चेकआउट करना चाहो तो आप उसको चेकआउट कर सकते हो, वो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहेगी। अगर आप नर्सिंग एप्टीट्यूड की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आपको क्या क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है और कौन कौन से टॉपिक्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और ये भी उसमें मैंने बताया कि किस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो वो प्लेलिस्ट आप देख लेना अगर आप सपोज फ्यूचर में इसकी प्रिपरेशन करते हो, और अगर आप केजीएमयू की प्रिपरेशन कर रहे हो तब भी आपके सिलेबस में नर्सिंग एप्टीट्यूड पूछा जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स की यहाँ पर बात की गई है कि अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपका फिफ्टियथ परसेंटाइल मिनिमम आना चाहिए, तभी आप काउंसलिंग करवा सकते हो। S C S T OBC से अगर आप बिलोंग करते हो तो आपको फोर्टियथ परसेंटाइल आपका यहाँ पर मिनिमम आना चाहिए। बाकी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए अलग अलग है, मतलब उसमें फाइव फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया गया, ठीक है। तो ये परसेंटाइल की बात करिए और परसेंटाइल जो है वो डिफरेंट होता है परसेंटेज से, क्लियर है। और उसके बाद यहाँ पर resolution in case of a tie, मतलब ये है कि किसी दो कैंडिडेट के मार्क्स अगर सेम हो जाते हैं तो उस केस में यहाँ पर आ, उनका तरीका दिया गया, उनका रूल दिया गया कि किस रूल को फॉलो किया जाएगा, ठीक है। तो इसको अभी छोड़ते हैं, इतना आपके लिए मैटर नहीं करता, ठीक है। और उसके बाद जो है यहाँ पर ये आपका जो है सिलेबस हो गया, ठीक है। और बाकी कुछ डाउट्स इस तरीके के आपके हो सकते हैं, तो यहाँ पर जो एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस आपके रहते हैं, और यहाँ पर जो दो घंटे का आपका पेपर रहने वाला है, क्लियर है। और यहाँ पे लिखा है the examination will be conducted in English language only, तो इंग्लिश में ही आपका यहाँ पर एग्जाम दिया जाता है, ठीक है। और इसमें नेगेटिव मार्किंग के बारे में यहाँ कुछ लिखा नहीं है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग शायद यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग आपकी होती है, ठीक है ना। तो इस चीज को आप अच्छे से ध्यान रखना। बाकी मैं इसके बारे में फ्यूचर में कंफर्म करके आपको बता दूंगा, ठीक है। बाकी इंस्ट्रक्शंस लिखे कि एग्जाम हॉल में आपको किस तरीके से आना है, ये सब कोविड से रिलेटेड इंस्ट्रक्शंस है, ठीक है। और important instruction for joining the course, ये सब बात की बात है कि आपको जो है काउंसलिंग के बाद जब आपका एडमिशन होता है तो आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे, वो सब चीजें यहाँ लिखी हैं। और उसके बाद जो है ये आपके नीचे जो है ये आपका मतलब पूरा कोर्स लिखा है कि आपका जो फर्स्ट सेमेस्टर, सेकंड सेमेस्टर, पूरे आठ सेमेस्टर का जो कोर्स है वो आपको कौन कौन से सब्जेक्ट्स यहाँ पर पढ़ाए जाएंगे, ठीक है ना। तो ये तो अभी हमारे काम का नहीं है, जब आप इसको इसमें आप एडमिशन ले लोगे तभी आपके काम का होगा, ठीक है। और बाकी यहाँ पर ट्यूशन एंड अदर फीस के बारे में लिखा है, तो आपकी जो फीस यहाँ पर रहने वाली है वो कुछ इस तरीके से, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। तो फर्स्ट ईयर की जो फीस है उसमें जो फर्स्ट सेमेस्टर रहेगा वो आपकी forty thousand seven hundred fifty rupees है।
और उसके बाद जो सेकंड सेमेस्टर है उसमें आपकी अट्ठाईस हज़ार पचास रुपये, ठीक है। फिर आपकी पच्चीस अट्ठाईस पच्चीस अट्ठाईस इस तरीके से आपकी यहाँ पर फीस चलती रहेगी, ठीक है। तो इसमें सभी फीस है आपकी, लाइब्रेरी फीस है, कॉशन मनी है, माइग्रेशन है, ठीक है। तो ये सब फीस आपकी यहाँ पर दी गई है। और उसके बाद लिखा है कि students have to pay mess fee and bus fee on monthly basis. तो मैस फीस जो है वो आपको अलग से देनी पड़ेगी, जो कि आपकी मंथली बेसिस होती है, जो कि लगभग ढाई से तीन हजार रुपये रहती है। क्लियर है। बाकी ये सप्लीमेंट्री एग्जाम फीस है, स्क्रूटनी फी है, ठीक है, ये अलग अलग फीस है, ये आपको पता चल जाएगी, ठीक है। बाकी जो मोटी मोटी फीस लिखी है वो यहाँ पर ऊपर लिखी हुई है। बाकी हॉस्टल की फीस के बारे में यहाँ पर जो है कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं दी है, ठीक है ना। तो मे बी हो सकता है कि हॉस्टल फीस इसी में इंक्लूड हो या फिर हो सकता है कि अलग से हो, वैसे यहाँ पर लिखा नहीं है, ठीक है। तो ये आपकी इन्फॉर्मेशन थी। बाकी हॉस्टल के बारे में लिखा है कि resident in the residence in the hostel of institute is compulsory for both male and female candidates admitted to BSc nursing course subject to availability, ठीक है। तो यहाँ पर हॉस्टल में रुकना जरूरी है, ये ऊपर साफ साफ लिखा है कि is compulsory for both male and female candidates, ठीक है। तो मेल और फीमेल कैंडिडेट्स दोनों के लिए जो है कंपलसरी रहेगा यहाँ पर हॉस्टल, ठीक है। बाकी हॉस्टल के रूल्स वगैरह लिखे हैं, आप चाहो तो ये पीडीएफ से देख लेना, ठीक है। ये सब आपके लिए बात की बातें हैं जब आपका एडमिशन यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपकी सारी इन्फॉर्मेशन थी इसके रिगार्डिंग SGPGI के बीएससी नर्सिंग के कोर्स के रिगार्डिंग। I hope आपको सभी चीज़ें आप अच्छे से पता लग गई होंगी। बाकी इसके प्रिपरेशन से रिलेटेड जो भी टिप्स हैं, जो भी ट्रिक्स हैं, वो मैं आपको फ्यूचर में टाइम टू टाइम बताता रहूंगा। बाकी जल्दी ही जो है मैं बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए फिजिक्स भी स्टार्ट करने वाला हूँ, मतलब फिजिक्स के टॉपिक वाइज रिवीजन हो जाएगा, जिससे आपको जो आपके एंट्रेंस एग्जाम में काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी। इन केस आप कोई भी एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हो, चाहे वो आप इसका दे रहे हो, केजीएमयू का दे रहे हो, ठीक है, उत्तराखंड का दे रहे हो या फिर एम्स का दे रहे हो, ठीक है, तो आपको जो है वो वो लेक्चर्स काफी ज्यादा हेल्पफुल रहेंगे। क्लियर है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हो तो आप जरूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि इससे रिलेटेड जो भी फ्यूचर में अपडेट्स आएंगे कि एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह कब आएगा। तो देखो इसका एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो मैं बता दूं कब तक आएगा। तो एप्लीकेशन फॉर्म जहां तक है आपका मई के आसपास ही यहाँ पर आने वाला है, ठीक है। तो मई जून में कहीं ना कहीं इसका एप्लीकेशन फॉर्म आएगा और जब आएगा तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। क्लियर है। और बाकी बायो के स्टूडेंट्स के लिए जो भी इन्फॉर्मेशन होती है कि वो कौन कौन से कोर्स में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कहाँ कहाँ पर एडमिशंस ओपन है, ठीक है, और किस किस तरीके से आपको जो है एडमिशन लेना है, एंट्रेंस एग्जाम कैसे देना है, इस पर रिलेटेड जो है, इससे रिलेटेड मैं आपको वीडियोस बनाता रहता हूँ। तो आप अगर चैनल को फॉलो करोगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल ये रहने वाला है, ठीक है। तो इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं, और कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ को जरूर लाइक कर देना। Okay, so thank you and have nice day.